नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel Prakash EDUTECH में। गाइस यूपी scholarship 2020-21। देखो भैया, डेट हो गई है 15 अप्रैल 2021। आप सभी को बताने की ज़रूरत नहीं कि 15 अप्रैल 2021 यानी आज बहुत ही अहम डेट है। और scholarship जिन छात्रों की अभी तक नहीं आई है उनके साथ समझ लीजिए आधा इधर उधर पेंडिंग में है, कितने तो हताश हो चुके हैं सर अब तो scholarship ही नहीं चाहिए, आएगी ही नहीं, सच्चाई बताएं आपको। तो देखिए ये उनका कहना है, मेरा नहीं कहना है कि scholarship नहीं आएगी, ये सिर्फ उन्हीं छात्रों का कहना है। तो उनका मैं आपको जो बातचीत है उस चीज़ को मैं बता रहा हूँ। और एक चीज़ देखो भाई क्लियर कर दूँ, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है कि आज के बाद छात्रवृत्ति नहीं आएगी या फिर बजट खत्म हो चुका है, अब किसी भी छात्र की छात्रवृत्ति नहीं आ रही है, ये सिर्फ अफवाह है। हाँ, ये बात ज़रूर है कि आज बहुत सारे छात्रों की छात्रवृत्ति आने वाली है। तो देखिए आज अगर अभी तक आपकी छात्रवृत्ति नहीं आई है तो आप सभी से एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि आपको क्या काम करने हैं कि जिससे आपकी जो छात्रवृत्ति है ना वो आपके बैंक अकाउंट में क्रेडिट कर दी जाए फ़ौरन, जल्द से जल्द। और आज ही आ जाएगी सबकी छात्रवृत्ति। उम्मीद है गाइस कि आज मैक्सिमम छात्रों की छात्रवृत्ति आएगी, ज़्यादा से ज़्यादा छात्र आज छात्रवृत्ति से लाभान्वित होंगे। और देखिए ग्राम पंचायत जो चुनाव है ना वो स्टार्ट हो गया है, आज पंद्रह है, मेरे डिस्ट्रिक्ट में तो स्टार्ट हो गया है, आपका हुआ है या नहीं कमेंट करके बता सकते हैं। तो चलिए आपको बता देता हूँ फ़ौरन क्या क्या काम कर लेने हैं, साथ ही क्या कुछ अपडेट है, क्या पंद्रह के बाद भी scholarship आएगी, और सबसे बड़ी बात कि स्टेटस कब सही होगा, आखिर स्टेटस वाला माजरा पेंडिंग क्यों है इतना ज़्यादा, क्या स्टेटस के कारण ही छात्रों की scholarship नहीं आ रही है, सारी चीज़ों को वीडियो के अंदर कवर करने वाले हैं। वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप सभी से एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हो ना तो सोचो समझो मत, चैनल को अभी सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी हिट कर दो। इससे क्या होगा, नेक्स्ट टाइम मैं कोई भी यूपी scholarship रिलेटेड वीडियो अपलोड करूंगा आपको नोटिफिकेशन थ्रू पता चल जाएगा। और बेल आइकन को हिट करे रहोगे तो बहुत आपको हेल्पफुल होगा, मजा आएगा। बाकी का आप मेरे से जो भी सवाल जवाब करना चाहें Instagram पे मुझे फॉलो करके कर सकते हैं, वहाँ मैं आपके सारे सवालों के जवाब दे दूंगा। डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक को ऑलरेडी मेंशन कर दिया हुआ है मेरे इंस्टा आईडी का। तो चलिए without any further delay video को स्टार्ट करते हैं। देखिए गाइज, इससे पहले मैं आपको कोई भी कमेंट दिखाऊं, कोई सवाल जवाब पे बातचीत हो फर्दर की, देखिए क्या कुछ माजरा है आपको क्लैरिफाई मैं कर दूं, कुछ आपको कमेंट दिखाऊंगा जिसमें प्रूफ के तौर पे मैं बताने वाला हूं भैया छात्रों की छात्रवृत्ति आ रही है। लेकिन उससे पहले आज बता दूं, आज पंद्रह अप्रैल है, वह आज मैक्सिमम छात्रों की छात्रवृत्ति आ जाएगी। तो आप सभी से दो रिक्वेस्ट है, जिन छात्रों की छात्रवृत्ति आ जाए भाई कमेंट करके बता देना, Instagram पे मुझे बता देना। और बाकी का दूसरा रिक्वेस्ट ये है कि आप फ़ौरन अलर्ट हो जाइए, सजग हो जाइए। जिन छात्रों का मैसेज आया है और अमाउंट अभी तक उनके बैंक अकाउंट में क्रेडिट नहीं हुआ है, वो फ़ौरन ये काम करें। आप डी डब्ल्यू ऑफिस तो भाई चले ही जाओ, और जितने भी बैंक हैं आप सब बैंक में पता कर लो आखिर ऐसा क्यों हो रहा है। और उम्मीद है कि आज तक जिन छात्रों का मैसेज आया और अकाउंट में, तो गाइस जिन भी छात्रों का अभी तक अमाउंट जो है ना अकाउंट में क्रेडिट नहीं हुआ है, उन छात्रों का उम्मीद है कि आज अमाउंट जो है उनके अकाउंट में क्रेडिट हो जाएगा। और बाकी का भगवान करें कि हो जाए सभी छात्रों को यार scholarship आ जाए। आपका भाई क्या चाहेगा आपके लिए, जो भी मिले मतलब रेगुलर्स आप लोगों का पूरा इस scholarship के दौरान जो प्यार सपोर्ट बरकरार आप लोगों ने रखा, बदले में आपके भाई ने भी हर एक मुमकिन प्रयास किया कि आपको हर एक अपडेट से कोई भी ऐसा अपडेट ना हो जिससे आप वंचित रह पाएँ। अपडेट छोटी हो या बड़ी, हर एक अपडेट मैंने आपको दिया। कई लोगों का कहना रहता है कि वीडियो में जब कोई जानकारी नहीं देते भाई तो वीडियो क्यों बनाते हो। अरे भाई जानकारी देता हूँ, वीडियो को कंप्लीट वाच तो करो। आपके काम की जानकारी नहीं है तो इसका ये मतलब नहीं कि वो वीडियो यूजलेस है, किसी के भी काम का नहीं है। It doesn't mean, are you getting my points, I am saying और नॉट. और देखिए एक चीज़ आपको और क्लियर कर दूँ कि भैया आप लोग का जो प्यार सपोर्ट है उसको बरकरार रखो यार। और बाकी का Prakash EDUTECH बस यही दुआ करेगा भगवान से कि आज या कल बीस तक जब तक भी छात्रवृत्ति आए, छात्रों की सबकी अमाउंट आ जाए। देखिए आपको काम क्या करने है, काम ये करना है कि डी डब्ल्यू ऑफिस चले जाना है, वहाँ बातचीत कर लेना है, सी एम हेल्पलाइन पर शिकायत करना है और जन सुनवाई ऐप से उसको ट्रैक करना है। ये सारी चीज़ें करना बेहद ज़रूरी हो गई हैं। और आपको तो ये आप इस चीज़ को तो टेंशन फ्री हो जाइए कि आपकी जो लास्ट डेट है वो आज ही है। इस चीज़ को तो आप एकदम आ, मतलब टेंशन फ्री हो जाइए, कोई दिक्कत नहीं है, आज नहीं है लास्ट डेट भाई, सीधी सी बात है, बता दे रहा हूँ आपको। और बाकी का जो मैंने बता दिया, डी एल एड वाले बेचारे बहुत ज़्यादा परेशान हैं। उनका कहना है कि जब scholarship ही नहीं देना था तो कोर्स क्यों कंटिन्यू है। तो भाई देखो यार गवर्नमेंट क्या चाहती है और उसके दिमाग में क्या है ये मैं कैसे बता सकता हूँ। लेकिन हाँ ये तो गलत है कि यार छात्रवृत्ति नहीं दिया गया अभी तक। छात्रवृत्ति तो यार छात्रों को दे देना चाहिए था, पता नहीं क्यों गवर्नमेंट क्या करना चाहती है। वेट कीजिए, सूत्रों से पता चला है कि सोलह तारीख से यानी कल से डी एल एड वालों का, बी फार्मा का, बी टेक का, एच एम बी ए का, बी एल एल बी का, बी एड का जो भी छात्र बचे हुए हैं उनकी भी scholarship कल से तेज़ी से आना शुरू हो जाएगी। तो गाइज़ चलिए आपको कुछ इंपॉर्टेंट कमेंट्स दिखा देते हैं, उसी के थ्रू सवाल जवाब भी देख लेंगे। तो गाइज़ यहाँ से मैं आपको क्लैरिफाई कर दूं कि छात्रों की जो छात्रवृत्ति है वो आज भी आ रही है। देखिए एक छात्र ने कमेंट कर कर बताया है उनतीस मिनट पहले कि मेरी भी आज आ गई है सर scholarship. अच्छी बात है यार, कंग्रेचुलेसन्स, बधाई हो। मैं तो यही चाहूँगा कि सभी छात्रों की छात्रवृत्ति आ जाए। चलिए कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को भी देख लेते हैं। तो चलिए कुछ इंपॉर्टेंट कमेंट्स और देख लेते हैं, उनके सवालों के जवाब दे देंगे। देखिए यार रेगुलर वही सेम कमेंट्स आते हैं तो सेम जवाब। देखो अमर कुमार जी का कहना है कि सर मैं बीटेक सेकेंड ईयर का हूँ और मेरी कैटेगरी एससी है, तो मेरी scholarship आएगी या नहीं? भाई एससी वालों की सबकी scholarship आ गई, अभी तक आपकी क्यों नहीं आई, ये बात अहम है। देखिए आज इंतजार कर सकते हैं, अदरवाइज चांसेस अब कम हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। पंकज के भारती जी का कहना है कि सर मैं आईटीआई सेकेंड ईयर में हूँ, सर मेरा स्टेटस फेल्ड बाईस को हो, मतलब पता नहीं क्या, मेरी scholarship आएगी या नहीं, मैं एससी कैटेगरी का हूँ। भाई एससी वालों अलर्ट हो जाओ, आपकी आने की जो चांसेस हैं वो कम हैं। चलिए आगे फर्दर कमेंट्स को देख लेते हैं। संदीप भारती जी का कहना है, इनका क्या कहना है भाई देख लो।
भाई मेरा 20 मार्च को वेरीफाई हुआ था, अब ब्लैंक शो हो रहा है, प्लीज़ भाई कब तक आएगी? देखो भाई ब्लैंक वालों का समस्या आज शाम तक या कल तक उम्मीद है कि सही हो जाएगा, उम्मीद है यार आज ही खत्म हो जाएगा। और बाकी ब्लैंक से scholarship आने का अभी तक तो कोई ताल्लुकात नहीं लग रहा है, क्योंकि उन छात्रों की भी scholarship इस दौरान आई है जिन छात्रों का स्टेटस ब्लैंक था। तो आप टेंशन ना लीजिए, सही हो जाएगा। चलिए आगे के कमेंट्स को देख लेते हैं। फैज़ल इस्लाम का कहना है कि बी एल एल बी वालों की कब आएगी? छात्र बी एल एल बी की, डी एल एड की, बी एड की ही ज़्यादा बात कर रहे हैं। यार पता नहीं क्यों B L L B second year का, ओ बी सी का स्पेशली नहीं आ रहा है, माइनॉरिटी वालों को भी परेशान किया जा रहा है। आ जाना चाहिए, आज आ जाएगा यार। चलिए आगे देख लेते हैं कमेंट्स को। अर्पित चौहान का कहना है सर मैसेज तो आया, scholarship नहीं आई है। भाई मैसेज scholarship नहीं आया, इसका मैंने वीडियो के स्टार्टिंग में ही सोल्यूशन बता दिया है क्या काम करना है। चलिए अमित रावत ऑफिशियल जी का कहना है कि मेरा कुछ भी नहीं दिखाई दे रहा है स्टेटस पाँच सात दिन से। तो भाई स्टेटस सही हो जाएगा उम्मीद है, बाकी का इंतज़ार कर लो, एक दो दिन और इंतज़ार कर लो, पाँच सात दिन से नहीं दिखा रहा है, एक दो दिन और इंतज़ार कर लो। देखो यार मेरी तबीयत जो है वो सही नहीं है, सर्दी ज़ुकाम से मैं बहुत ज़्यादा बुखार से पीड़ित हूँ, लेकिन तब पर भी आप सभी के लिए वीडियो बना रहा हूँ। और आप लोग यार वीडियो को ना लाइक करते हैं ना ही चैनल को सब्सक्राइब करते हैं, अच्छा नहीं लगता है, मूड ऑफ हो जाता है। तो प्लीज़ जो भी छात्र अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं और बेल आइकन को हिट नहीं किए हैं, वीडियो को लाइक करके Instagram पे मुझे फॉलो करके सवाल जवाब कर लो। उम्मीद है आज वीडियो दिन में बहुत कम लेकर आ पाऊँ, एक आध वीडियो और लेकर आ सकूँ, क्योंकि जो मेरी हेल्थ है वो थोड़ा सा सही नहीं है। तो बाकी आप लोगों का दुआ चाहिए। बाकी का जय हिंद, वंदे मातरम, गॉड ब्लेस you.